हेलो एवरीवन, वेलकम अगीन टू लंगरे देतिमन, आज हम करने वाले हैं टैन्थ क्लास का चैप्टर नमबर टू, राजिस्थान के लोग देवतावा संत, जितने भी पैरग्राफ में, जितने भी कुशन बन सकते थे, सभी मैंने इंक्लूड कर लिये हैं, तो हम इसी तरी यह जो है, वो कैसे करनी है, देखिए, सबसे पहले चैप्टर में पढ़ाती हूँ, तो उसको आप एक दो बार पढ़ा करिए, इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगता है चैप्टर को पढ़ने में, उसके बाद आप इन कुशन आंसर को यहां वीडियो में देखें, नेक्स के बाद आंसर देने की कोशिश करें, आपको बहुत अच्छे तरीके से याद हो जाएगा, आप जिन्दिगी में कभी एक भी कोशन नहीं भूलेंगे, चलिए, स्टार्ट करते हैं, कोशन वन, पंच पीरों में शामिल लोग देवता कौन-कौन है, तो देखिए, जी, गोगा जी, पाबू जी, हडबू जी और मांगलिया जी, नेक्स्ट देखिए, सेकंड कोशन है, गोगा जी के पिता और माता का क्या नाम था, गोगा जी के पिता का नाम जेवर और माता का नाम बाचल था, गोगा जी के पिता का नाम था जेवर और माता का नाम था बा नेक्स्ट है फोर कुश्यन गोगा जी का जन्म इस्थल और समाधी इस्थल क्या कहलाता है तो इनका जन्म इस्थल जो है वो दद्रेवा सीर्ष मेडी कहलाता है और इनका समाधी इस्थल दोर्मेडी कहलाता है ठीक है इनका जन्म इस्थल जो है वह कहलाता है दद्रेवा सीर् नेक्स्ट देखिए question 5 गोगा नवमी कब मनाई जाती है तो यह भाद्र पद्ध कृष्ण नवमी को मनाई जाती है गोगा मेड़ी हनुमानगड में ठीक है गोगा नवमी भादों की कृष्ण नवमी को याद रहेगा जैसे कि मैंने आपको बताया कि लोग देवताओं में ज् जोहार तो भादों की कृष्ण नवमी को गोगा नवमी मनाई जाती है गोगा से गोगा मेड़ी और हनुमानगड में यह मनाई जाती है गोगा जी का पूजा इस्थल कहां होता है गोगा जी को कहां पूजा जाता है तो इन्हें खेजड़ी ब्रक्ष के नीचे पत्थर पर उत्कीन शर्प मूर्ती के प्रतीक के रूप में पूजा जाता है मुस्लिम लोग गोगा जी की पूजा किस रूप में करते हैं? तो जहां हिंदू इन्हें नागों के देवता के रूप में पूजते हैं वहीं मुस्लिम लोग इन्हें गोगा पीर के नाम से पूसते हैं Question number 8 है हिंदू लोग गोगा जी की पूजा किस रूप में करते हैं तो हमने देखा कि मुस्लिम भाई जो होते हैं वो गोगा जी की पूजा गोगा पीर के रूप में करते हैं वहीं हिंदु लोग नागराज के रूप में करते हैं। वीर तेजा जी का जन्म कहां हुआ था? वीर तेजा जी का जन्म खडणाल नागोर में माग सुकल चतुरदसी को हुआ था। वीर तेजा जी का जन्म नागोर में हुआ था, घर्डनाल में माग सुकल चतुरदसी को. Next है, question number 10. वीर तेजा जी के माता-पिता का क्या नाम था? तो हमने देखा कि गोगा जी के माता का नाम क्या था? बाचल, पिता का नाम था? जेवर और तेजा जी के माता-पिता का नाम क्या है? माता का नाम राम कुबरी और पिता का नाम ताहर जी. Next है, question number 11. तेजा जी की पतनी का क्या नाम था? तो इनका नाम था पैमल दे. पैमल दे तेजा जी की पतनी का नाम था. तेजा जी की म्रत्यू कब हुई थी? तो तेजा जी की म्रत्यू हुई थी भादों की सुक्ल दस्मी को सुर्शुरा किसनगर में यहां सुर्शुरा नहीं है सुर सुरा किसंगड में भादों की सुक्ल दस्मी को तेजा जी की मृत्यू होई थी तेजा जी का पसु मेला कब लगता है तो भादों में ही लगेगा मेला भाद्र पद्र सुक्ल दस्मी को तेजा दस्मी मनाई जाती है इस पर पंचमी से पूर्णिमा तक मेला लगता है ठीक है तेजा दस्मी पर पंचमी से पूर्णिमा तक तेजा जी का मेला लगता है तेजा जी का पसु मेला कहां लगता है तो यह मेला जो है वह है भादों की सुकल दस्मी पर पंचमी से पूर्णिमा तक नागोर में लगता ह परवतसर में नागों की देवता के रूप में कौन से लोग देवता पूझे जाते हैं तो देखिए तेजा जी और गोगा जी दोनों ही नागों के देवता के रूप में ही ühस्टोरी हमने चप्टर में पढ़ी ली थी तो यहांपर डिसकस नहीं करेंगे यहाँ याद रखना है कि तेजा जी और गोगा जी इन दोनों को ही सर्पों के नागों के देवता जो है वो माना जाता है नागों के देवता के रूप में उन्हें पूजा जाता है तो एक बार रिवाइस कर लेते हैं गोगा जी और तेजा जी को देखिए हमने क्या देखा कि गोगा जी जो है उनके पिता का नाम जो है क्या था? जेवर माता का नाम बाचल था, इनका जन्म दद्रेवा सीर्ष मेड़ी यहां हुआ था, समाधी धुर्मेड़ी में है, भादो की कृष्ण नवमी को गोगा मेड़ी हनुमान गड़ में गोग इनका जन्म नागोर करणाल में हुआ था, पिता का नाम ताहर जी, माता का नाम राम कुवरी, पत्नी का नाम पेमल दे। भादों की सुकल दस्मी को सुर्शुरा किसंगर्ण में मृत्ति हुई थी और भादों की जो सुकल दस्मी को ही पंचमी से पोनेमा तक तेजा दस्मी मनाई जाती है उस वक्त पसुमेला लगता है परवसर नागोर में ठीक है चलिए पाबु जी का जन्म कहा हुआ था अब हम देखते हैं पाबु जी को पाबु जी का जन्म हुआ था धांदल जी राठोड के यहां कोलू फलोदी में 1249 इस्वी में कोलू फलोदी में पाबु जी का जन्म हुआ था पाबु जी का विवाह किसके साथ हुआ था तो इनका विवाह जो है वह हुआ था अमर कोट के सूरज मल सोडा की पुत्री सोडी के साथ किसका विवाह हुआ था पाबु जी का पाबु जी का बहनोई कौन था? ये कुश्चन देखिए, एक्जाम में आ सकता है, बहुत हलकी कुश्चन भी कभी-कभी एक्जाम में आ जाते हैं तो इनका बहनोई का जो नाम था, वो था जीन्दराव खिंची, जोकी जायल नरेश, नागोर के नरेश दे जीन्दराव खिंची, ठीक है? जीन्दराव खीची जींद्राओं खिंची ने किसकी गायों को घेर लिया था जिनको छुड़ाने के लिए पाबु जी गए थे तो जींद्राओं खिंची ने देवल चार्णी की गायों को घेर लिया था उटों के देवता के रूप में किस लोग देवता को पूजा जाता है तो most important question है कि पाबु जी को उटों के देवता के रूप में पूजा जाता है मारवाड में सर्व प्रतम उट लाने का सुरे किस लोग देवता को है मारवाड में सर्व प्रतम उट लाने का सुरे जो है वो किसे है पाबु जी को है पाबु जी को इसलिए उटों के देवता के रूप में भी पूजा जाता है लक्षमन जी के अवतार के रूप में कौन से देवता पूजे जाते हैं तो लक्षमन जी के अवतार के रूप में पूजे जाते हैं पाबु जी नेक्स्ट 23 कुश्चन है पाबु जी की फड किनके द्वारा बांची जाती है तो पाबु जी की फड किनके द्वारा बांची जाती है तो पाबु जी की फड बांची जाती है भोपे और भोपियों द्वारा पाबु जी की फड जो है वो बांची जाती है next देखिए question 24 हमने पाबु जी को देखा पाबु जी के बारे में हमने क्या क्या पड़ा हमने पड़ा कि पाबु जी का जन्म जो है वो कोली फलोदी में हुआ था ठीक है और उटों के देवता के रूप में पाबु जी को पूजा जाता है लक्षमन जी के अवतार के रूप में पाबु जी को पूजा जाता है इसके अलावा हमने अभी देखा कि पाबु जी की फड़ जो है वो भोपे और भोपियों द्वारा वांची जाती है देव नारायन जी का जन्म कब हुआ था 1243 इस्वी में देव नारायन जी का जन्म हुआ था देव नारायन जी की पतनी का क्या नाम था तो इनकी पतनी का नाम था पीपल दे ठीक है देव नारायन जी की पतनी का नाम था पीपल दे देव नारायन जी की पूजा इस्थल कहा है तो देव नारायन जी की पूजा इस्थल जो है वह भीलवाडा में है आसीद में ठीक है भीलवाडा आसीद में देव नारायन जी की पूजा इस्थल है नेक्ट है देव नारायन जी का मेला जो है वह कब लगता है तो इनका मेला भादों की सुक्ल सप्टमी को लगता है तो देखिए सबसे पहले जब हमने बात की थी किसकी गोगा जी की तो भादों की कृष्ण नव्मी को गोगा नव्मी मनाई गई थी तेजा जी की बात की तो तेजा जी भादों की सुक्ल दसमी को देव नारायन जी की बात की तो भादों की सुक्ल सब्तमी को मेला लगता है देव नारायन जी के मुख्य अनुयाई कौन है जो उनकी फण बांचते है पाबु जी की पड़ बोपे और बोपियों द्वारा बांची जाती थी और देव नारायन जी की पड़ जो है वह है गुर्जरों के द्वारा बांची जाती है ठीक है ये इनके मुख्य अनुयाई जो है वो माने जाते हैं चलिए आज का वीडियो जो है वो यहीं समाप्त करत नेक्स्ट जो पीडिया फाइल है या जो भी आपने नोट किया है उनको याद करिए और फिर यहां पर आकर इन को लगाईए पॉस करिए और इनके आंसर देने की कोशेश करिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू